Hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. Guys, myself Vineet Khatri और आज के इस ऑडियो रिवीजन पॉडकास्ट के अंदर बहुत बहुत मज़ा आने वाला है। पता है आज हम किस चैप्टर को रिवाइज करने वाले हैं? हाँ, आज हम रिवाइज करने वाले हैं haloalkanes and haloarenes chapter को। ठीक है, तो यार देखो, रिवीजन करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप चाहते हो इस चैप्टर के क्वेश्चंस करना, वो भी टाइम बाउंड, ठीक है, तो आप इसके टेस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड प्रैक्टिस कर सकते हो with the help of ATP Star app. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, या हमारी जो वेबसाइट है www.atpstar.com, वहां पे जाके भी आप इस पर्टिकुलर चैप्टर का प्रैक्टिस कर सकते हो खुल के। ओके गाइस, तो चलिए रिवीजन स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो एल्काइल हैलाइड है उनके मेथड ऑफ प्रिपरेशन हमें देखना है कि कहाँ कहाँ से वो बन सकते हैं। तो आप अपनी आईज को क्लोज कर लीजिए और एक एक चीज़ जो जो मैं बोलूँ उसको इमेजिन करते जाइए। तो जब जब उसको इमेजिन करेंगे तो आपके दिमाग में वो लिखना शुरू हो जाएगा, आपको वो कंपाउंड्स दिखने शुरू हो जाएंगे, राइट। तो देखिए, शुरू करते हैं। सबसे पहला मेथड ऑफ प्रिपरेशन जो है वो है बाय यूजिंग एल्कोहल्स, ठीक है ना। अब अल्कोहल जो होते हैं बेवड़ों को बड़े पसंद होते हैं, तो यहाँ पे जो अल्कोहल है वो कंज्यूम होने वाला है, ठीक है, तो किसी को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो यहाँ पे अल्कोहल जो है उसमें आप सभी जानते हो OH ग्रुप होता है। अब OH हटके अगर हेलोजन आ जाए, अगर OH हटके हेलोजन आ जाए तो मज़ा आ जाए, ठीक है। लेकिन अगर OH हटके हेलोजन आएगा तो हाँ, एल्काइल हैलाइड तो बन जाएगा, बट इशू क्या है? तो अगर इसमें टेक्निकल इशू की बात करें, यानी मैकेनिस्टिक इशू की बात करें, तो वो ये है कि OH एक अच्छा लिविंग ग्रुप नहीं होता, यानी OH नेगेटिव निकालना आसान नहीं होता, OH नेगेटिव ईजिली नहीं निकलता। इसलिए जब जब ये रिएक्शन करता है पहले OH को एक अच्छे लिविंग ग्रुप में क्रिएट किया जाता है, ठीक है, और फिर इसको रिमूव किया जाता है। तो ये तो उसका थोड़ा डीपर एस्पेक्ट हो गया। अब हम जानते हैं कि कौन कौन सी रिएक्शन से हेलोजन आ जाएगा। देखिए, ये रिएक्शन ऐसी हैं जिनको सीधा देख के ही समझ में आ जाता है कि हेलोजन ही आएगा। जैसे कि अगर हम बात करें, यहाँ पे अगर हम SOCl2 का यूज़ करते हैं, थायोनिल क्लोराइड SOCl2, तो साफ दिखता है कि OH अगर हटेगा तो उसकी जगह पे अगर कोई नेगेटिवली चार्ज स्पीसी आएगी तो SOCl2 में Cl के अलावा कोई और हो ही नहीं सकता। SOCl2 वाला जो मेथड है ये बहुत ही अमेजिंग मेथड है, क्योंकि इसमें जो लिविंग ग्रुप्स होते हैं वो होता है SO2 and HCl। SO2 HCl जो होता है गाइज, ये क्या होता है एक्चुअली, ये गैशियस होता है। तो गैशियस होने की वजह से सॉल्यूशन से ये फुर्र निकल जाता है, तो इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट होता है? फॉरवर्ड में शिफ्ट होता है according to Le Chatelier principle. तो SOCl2 के साथ प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। There is one more method. अगर हम रेड फॉस्फोरस के साथ हेलोजन लेते हैं तो भी OH हटके हेलोजन आ जाता है। लेकिन ध्यान रखिए यहाँ पे हेलोजन या तो ब्रोमीन ले सकते हैं या हम यहाँ पे आयोडीन ले सकते हैं, ब्रोमीन या आयोडीन। आप PCl5 के साथ रिएक्शन करा के भी हेलोजन लगा सकते हैं, आप PCl3 के साथ रिएक्शन करा के Cl लगा सकते हैं, PBr3 के साथ रिएक्शन करके Br लगा सकते हैं, NaBr plus H2SO4 का यूज करेंगे तो Br आएगा। अगर आप इसमें लुकास रिएजेंट यूज करेंगे, लुकास रिएजेंट आप सभी जानते होंगे कि लुकास रिएजेंट होता है कॉन्सेंट्रेटेड HCl plus ZnCl2। तो इन सभी में आप देख सकते हो कि नेगेटिवली चार्ज स्पीसी जो है वो हेलोजन ही है, तो अंडरस्टूड है कि OH हटके हेलोजन आएगा ही। ओके, अब यहाँ पे जो लुकास टेस्ट है इसके बारे में आप जानते ही होंगे कि लुकास टेस्ट में SN1 mechanism favourable होता है और 3 डिग्री अल्कोहल इसको बहुत ही जल्दी दे पाता है, टर्बिडिटी प्रोड्यूस होती है, ठीक है ना, क्लाउडीनेस आ जाती है। 2 डिग्री में रिएक्शन थोड़े समय के बाद होती है और 1 डिग्री में रिएक्शन फेवरेबल नहीं होती रूम टेम्परेचर पे, सिर्फ हीट करने के बाद ही ऐसा होता है, है ना। अब देखिए अगली चीज क्या हो सकती है और कैसे बना सकते हैं। अच्छा एक बात बताओ, एल्केन से बना सकते हैं क्या इसको? Can it be prepared by alkanes? हाँ, अगर एल्केन पे हाइड्रोजन हटके हेलोजन आ जाए, अगर हाइड्रोजन हटके हेलोजन आ जाए तो बात बन जाए, राइट। तो सोच के देखिए कौन सी रिएक्शन से ऐसा हो पाएगा। यस, ये हो सकता है अगर हम फोटो हेलोजिनेशन करेंगे। फोटो हेलोजिनेशन बहुत ही फेमस रिएक्शन है, सभी ने की होती है। तो हाइड्रोजन हटके हेलोजन आ जाएगा in the presence of halogen and UV light. Okay, अगली अगर हम रिएक्शन की बात करें प्रिपरेशन की, तो ये बताओ एल्कीन से एल्काइल हैलाइड बन सकता है क्या? खुद ही सोचिए, मान लीजिए हमारे पास प्रोपीन है और प्रोपीन पे अगर हमें हेलोजन लगाना है तो एल्कीन पे कौन सी रिएक्शन होती है? याद आया कुछ आपको? हाँ, एल्कीन पे होती है एडिशन रिएक्शंस। तो अगर एल्कीन पे हम HCl, HBr, HI इन सब का मार्कोनिकॉफ एडिशन करते हैं, अगर क्या करते हैं मार्कोनिकॉफ एडिशन, तो ऐसे केस में पाई बॉन्ड टूटेगा और मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से हेलोजन आ जाएगा, right. Halogen will come according to Markovnikov rule. अगर मुझे दो हेलोजन लगाने हैं, मान लीजिए दो Cl या दो ब्रोमीन लगाने हैं, तो क्या करना पड़ेगा बता सकते हो? हाँ, ऐसे केस में Br2CCl4 का यूज कर सकते हो, जिससे ब्राउन कलर जो होगा सॉल्यूशन का वो डीकलराइज हो जाएगा। तो पाई बॉन्ड टूटेगा और दो ब्रोमीन यहां आ जाएंगे। यानी दो हेलोजन लगाने के लिए क्या करना होगा आप सभी जान चुके हो। उसके अलावा एक और दो रिएक्शंस और होती हैं जिनको बोलते हैं हैलाइड एक्सचेंज रिएक्शन, जिसमें हेलोजन की जगह पे एक और नया हेलोजन आ जाता है, जिसमें पहली रिएक्शन होती है फिंकलस्टीन रिएक्शन। फिंकलस्टीन रिएक्शन में हेलोजन हटके आयोडीन आ जाता है, यानी हेलोजन यहां पे पहले होता है Cl और Br, Cl या Br में से कोई भी हो सकता है। और अगर सामने हम लेते हैं NaI acetone, अगर हम सामने लेते हैं NaI acetone, तो वहाँ पे Cl हटके या Br हटके उसकी जगह पे आयोडीन आ जाता है, आयोडीन उसको रिप्लेस कर देता है। ठीक है, ये LCP यानी ली चैटलियर प्रिंसिपल का एप्लीकेशन है, क्योंकि जब इसमें NaCl बनेगा या NaBr बनेगा तो वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा, और प्रेसिपिटेट होके जब वो निकलेगा तो इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड में शिफ्ट हो जाएगा। तो it is an application of LCP। Okay, अगली रिएक्शन जो है इसमें वो होती है स्वार्ट्स रिएक्शन। स्वार्ट्स रिएक्शन में हेलोजन यानी क्लोरीन या ब्रोमीन हटा के उसकी जगह फ्लोरीन आता है। अब यहां पे जब फ्लोरीन आता है तो फ्लोरीन लगाना डिफिकल्ट होता है, तो उसके लिए मेटेलिक फ्लोराइड लिए जाते हैं। ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो हैं उनके फ्लोराइड लिए जाते हैं, कोई भी फ्लोराइड नहीं लिया जाता। ऐसा नहीं है कि NaF KF कोई भी ले लिया। जैसे कि यहाँ पे लिया जाता है AgF ले सकते हैं, सिल्वर फ्लोराइड Hg2F2 ले सकते हैं, COF2 ले सकते हैं, SbF3 ले सकते हैं। AgF, Hg2F2, COF2 या SbF3 लिया जा सकता है। सो गाइस, इस तरीके से आपने देखा कि हेलोजन्स को, एल्काइल हैलाइड्स को बनाया जा सकता है। अब रिएक्शंस की अगर हम बात करें तो जो एल्काइल हैलाइड होते हैं नॉर्मली उसमें दो तरह की रिएक्शन होती है। नॉर्मली दो तरह की रिएक्शन होती है। सबसे मेजर होता है substitution reaction, nucleophilic substitution reaction, जिसमें न्यूक्लियोफाइल आता है और हेलोजन को रिप्लेस कर जाता है और बड़ा मजा आता है। और दूसरी पॉसिबिलिटी होती है एलिमिनेशन रिएक्शन, जिसमें हेलोजन के साथ में एक और ग्रुप रिमूव होता है और एल्कीन फॉर्म हो जाता है, राइट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बारे में। तो गाइज, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन दो तरह का होता है, एक तो होता है SN2 mechanism और एक होता है SN1 mechanism. अगर SN2 की बात करें तो SN2 में simple it is a one step mechanism, एक स्टेप का मैकेनिज्म होता है जिसमें लिविंग ग्रुप के अपोजिट साइड से अटैक होता है। कहां से अटैक होता है? लिविंग ग्रुप के अपोजिट साइड से अटैक होता है and inversion of configuration takes place, inversion of configuration हो जाता है। ठीक है, अब SN2 mechanism की अगर हम बात करते हैं तो जितना एल्काइल हैलाइड बल्कि होता जाएगा, जैसे इमेजिन करो, मान लीजिए एल्काइल हैलाइड हमारे पास 1 डिग्री है, फिर 2 डिग्री है, फिर 3 डिग्री है, तो जितना बल्कि होता जाएगा SN2 mechanism होना उतना ही डिफिकल्ट होता जाएगा। यानी SN2 mechanism में सबसे बड़ा फैक्टर क्या होता है? सबसे बड़ा फैक्टर होता है स्टेरिक हिंड्रेंस का। ठीक है, तो यहां पे जितना बल्कि ग्रुप होगा हिंड्रेंस उतनी ज्यादा होगी और रिएक्टिविटी लोवेस्ट हो जाएगी। यानी सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी अगर हम बात करें तो वो होगी प्राइमरी एल्काइल हैलाइड की। अगर हम बात करते हैं SN1 mechanism की, तो SN1 mechanism में डायरेक्टली हेलोजन रिप्लेस नहीं होता है, पहले हेलोजन निकलता है पहले स्टेप में जो स्लोवेस्ट स्टेप होता है, और उसके बाद कैटायन बनता है। ठीक है, ये स्टेप काफी कठिन होता है, इसलिए इसको RDS भी बोलते हैं। यानी ये स्टेप अगर फास्ट हो जाए, एक्सेलरेट हो जाए, तो रेट बढ़ जाएगा। तो कैटायन जो है वो बनता है, उसके बाद फिर यहाँ पे अगले स्टेप में न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। तो normally it is a two step reaction, normally It is a two step reaction. अब यहां पे जो रेट होता है डियर स्टूडेंट्स वो निर्भर करता है कैटायन की स्टेबिलिटी पे। कैटायन जितना स्टेबल होगा रेट उतना ही क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। यानी जो SN2 में हुआ था उससे रिवर्स यहां होगा। यहां पे जितना डिग्री बढ़ती जाएगी रेट उतना ही ज्यादा होता जाएगा, क्योंकि कैटायन की स्टेबिलिटी भी बढ़ती जाएगी। बात समझ में आई आप सभी को, राइट। अब यहाँ पे SN2 से रिलेटेड कई सारे और भी कंसेप्ट होते हैं, ऑप्टिकल एक्टिविटी का, कायरैलिटी का, रेसमाइजेशन का। नॉर्मली ये चीज़ें ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में स्टूडेंट एक्चुअली पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शंस में क्या होता है। एलिमिनेशन रिएक्शंस में एक तो हेलोजन निकलता है और हेलोजन के बगल वाला कार्बन यानी जो बीटा कार्बन है वहां से हाइड्रोजन निकलता है। तो जब हाइड्रोजन और हेलोजन निकलता है यानी it is reverse of addition reaction. Addition reactions का रिवर्स होता है और पाई बॉन्ड फॉर्म होता है, यानी इनमें एल्कीन फॉर्म होता है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। और ये जो रिएक्शन होता है ये किसी सूटेबल बेस की प्रेजेंस में होता है। देखिए सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन का सबसे बड़ा डिफरेंस अगर कुछ है तो वो डिफरेंस आता है बेस में। अगर अल्कोहलिक मीडियम हम लेते हैं तो ऐसे केस में अल्कोहलिक KOH होगा तो वो बेस की तरह बिहेव करता है, और अगर एक्वस KOH होगा तो वो नॉर्मली न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा डियर स्टूडेंट्स। तो बेस जो होता है वो एलिमिनेशन को फेवर करता है और जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो हमारा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन को फेवर करता है। अब जब ये एल्कीन फॉर्म होगा तो एल्कीन या तो कैसा बन सकता है, लेस सब्स्टिट्यूटेड, यानी जहां पे अल्फा हाइड्रोजन कम है, और या दूसरा हो सकता है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है। तो खुद ही सोचो भाई, जिसमें एल्कीन में ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे, जिस एल्कीन में ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे वो पर्टिकुलरली क्या होगा, वो ज्यादा स्टेबल होगा। तो ऐसे प्रोडक्ट को बोला जाता है सेटजेफ प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स? हाँ, ऐसे को बोला जाता है सेटजेफ प्रोडक्ट, ठीक है। और जो दूसरा होता है जो लेस सब्स्टिट्यूटेड है उसको बोला जाता है हॉफमैन प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स? उसको बोला जाता है हॉफमैन प्रोडक्ट। तो इस तरीके से ये रिएक्शंस की जाती हैं, substitution as well as elimination, और दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस किस बात का है, होपिंग that ये बात आपको समझ में आई होगी, राइट। उसके अलावा there is one more reaction जो एरोमेटिक हैलाइड से रिलेटेड होती है। अगर बेंजीन पे हेलोजन लगा हो तो ऐसे केस में वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं कर पाता है। क्या आप सोच सकते हो ऐसा क्यों होता है? अगर बेंजीन पे हमने हेलोजन लगाया तो ऐसा क्या वो रिएक्शन कर पाएगा? तो वो रिएक्शन नहीं कर पाता है। उसका रीजन आप सभी जानते हो कि वहां पे जो हेलोजन है उसका लोन पेयर बेंजीन के साथ रेजोनेंस करता है। रेजोनेंस करने की वजह से वहां पे डबल बॉन्ड करेक्टर आता है, और डबल बॉन्ड करेक्टर आने की वजह से क्या होता है, यस, उसकी वजह से होता है कि भाई रिएक्टिविटी जो होती है वो बेंजीन कंटेनिंग हेलाइड्स की काफ़ी कम हो जाती है, तो वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं कर पाते। Okay guys, so hoping that आप सभी को पता लग गया होगा कि किस तरीके से एल्काइल हैलाइड फॉर्म होते हैं, प्रिपरेशन कैसे होता है और उनकी मेजर रिएक्शंस कौन सी होती है। Hoping that you like the podcast, make sure you hit the like button, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो make sure to subscribe it right now. Bye bye, take care and keep preparing well.